प्यारे बच्चों, हम लोग लेसन पढ़ रहे हैं फ्रॉम here to there और हम लोगों ने गूगल मीट पे काफ़ी बात भी किया था और आपके एल्डर्स, आपके ग्रैंड पेरेंट्स ने अपने यंग एज की बात बताई थी कि उस समय कितनी कमी थी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की। तो ये पोयम तो मेरा ख्याल है कि आप याद कर लिए होंगे, अगर नहीं भी किए हैं तो कर लीजिएगा इसको याद। तो हम लोगों को किसी भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत क्यों होती है? भाई आपको नानी के घर जाना है, आपको स्कूल जाना है, हुँ? आपको स्कूल ट्रिप पर कहीं जाना है, तो कहीं भी जाने के लिए, आने के लिए हमको मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होती है। हमको जो आपके घर राशन का सामान आता है, कपड़े आते हैं, फल आता है, जो भी चीज़ आती है मार्केट से, तो वो मार्केट में कैसे पहुंचता है? भाई एक स्थान पे कोई चीज़ पैदा हुई, आप जानते हैं कि गेहूं खेत में पैदा होता है, तो खेत से आपके आ, किचन तक वो कैसे पहुंचा आटा? भाई किसान के खेत से वो मंडी तक गया, मंडी से बड़े दुकानदार तक गया, वहाँ से फिर छोटे दुकान पे आया और फिर आपके घर तक आया। तो वो चीज़ किसी न किसी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के द्वारा ही तो पहुंचा है। हम आज आप तो आपके पास में आप कह सकते हैं भाई ए, पापा कार में लेके आ गए, लेकिन एक ज़माना था जब गाड़ी भी नहीं होती थी, बस नहीं था, कार नहीं था, कुछ नहीं था। ये सब बहुत पहले की बात मैं कर रहा हूँ। तब कैसे सामान आता था, कैसे ट्रांसपोर्ट होता था, कैसे लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और कैसे सामान की ढुलाई होती थी। तो उस समय में जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट था वो बेसिकली बैलगाड़ी और घोड़ा गाड़ी, तांगा जिसको आप कहते हैं, उसके द्वारा होता था। और आज भी गांव से मंडियों तक जहां सड़कें नहीं हैं, कच्ची रोड है, पगडंडी है, तो आज भी बहुत सारा जो माल की ढुलाई है गांव से शहर तक, वो आज भी बैलगाड़ी से होता है।
या कहीं आप देखें, जैसे मैंने आपको गूगल मीट पे बताया था कि शहर के अंदर कोई गली है, अब उस गली में कोई गाड़ी नहीं पास हो सकती, इतनी चौड़ी गली नहीं है, और वहाँ पर किसी को मकान बनाना है तो ईंटा है, सीमेंट है, ये सब वहाँ तक कैसे पहुँचेगा? नहीं पहुँचेगा तो बिल्डिंग कैसे बनेगी? तो आप शहर में भी देख लीजिए कि गधे के ऊपर में लाद के, चाहे ईंटा है, चाहे सीमेंट है, चाहे बालू है, वो सारा वहाँ तक ले जाते हैं। तो जानवर हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के लिए, ठीक है। जैसे कि आपका डंकी है, हॉर्स है, म्यूल्स है, कैमल्स है, बैल है, हाथी है। अभी भी जंगल से मान लीजिए कोई बहुत मोटा लकड़ी का टुकड़ा लाना हो, लॉग, हाँ, तो वहाँ तो गाड़ी नहीं जा सकती ना, तो उसको बैल भी नहीं ला सकता, घोड़ा भी नहीं ला सकता, गधा भी नहीं ला सकता है, तो वहाँ हम हाथियों का इस्तेमाल करते हैं। हाथी अपने सूंड में उसको उठाकर वहाँ से लेके आते हैं। तो ये जो एनिमल्स हैं ये बहुत हेल्प करते हैं ट्रांसपोर्टेशन में। अब हम आते हैं धीरे धीरे जब तरक्की होती गई और समय के साथ बहुत सा बदलाव होता गया, हाँ, तो आप देखें कि पहले आ, साइकिल आई, हाँ, उसके बाद धीरे धीरे और हम बढ़ते चले गए और खोज होता गया, एरोप्लेन तक बन गया, हम्म, तो ये सारा चीज़ हमारा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। तो यहाँ पर तो आप देख रहे हैं, हम्म, यहाँ बस दिख रही है, ये देखिए ट्रेन है, ये देखिए कार है, ये एरोप्लेन है, ये देखिए डोली है। ये पहले के ज़माने में जब शादी होती थी तो दुल्हन को डोली में लेके आया जाता था और इसको उठाने वाले कहार कहलाते थे, ठीक है। ये देखिए फिर आपका बस दिख रहा है, कार दिख रही है, ये बोट दिख रहा है, हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए हॉर्स दिख रहा है, हैं, ये साइकिल दिख रही है, ये रिक्शा दिख रहा है, ये देखिए बैलगाड़ी है, हालाँकि इसमें टोटल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट नहीं है, लेकिन इससे आपको अंदाज़ा हो रहा है। ये बताने की कोशिश की जा रही है कि देखिए ये भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ये भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ये भी है, ये भी है, ये भी है। हाँ, तो इस तरीके से हम अगर कहें कि हमारा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कौन-कौन सा है, तो यहाँ तक तो आप बता ही ले जाएँगे बड़े आसानी से। बस है, कार है, जीप है, वैन है, ट्रेन है, एरोप्लेन है, बोट है, शिप है, स्टीमर है, बुलक कार्ट है, हॉर्स कार्ट है, कैमल कार्ट है, बाइसिकल है, स्कूटर है, मोटरसाइकिल है, रिक्शा है, ऑटो रिक्शा है। ये सारा हमारा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को हम आ, कई कैटेगरी में हम बांट सकते हैं। जैसे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को हम अगर बांटना चाहें तो हम कई कैटेगरी में उसको बांटते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट है, इसको हम मोटे तौर पर हम बांट सकते हैं जो ज़मीन पर चलते हैं, लैंड, दूसरा वाटर और तीसरा एयर। तीन कैटेगरी में हमने इसको बांट दिया है, ठीक है। अब लैंड ट्रांसपोर्ट में हम दो कैटेगरी कर सकते हैं इसमें, एक तो रोड और दूसरा रेल। तो अब आपके लिए बड़ा आसानी हो जाएगा समझने में। जैसे लैंड ट्रांसपोर्ट, तो लैंड ट्रांसपोर्ट पे आप देखिए कि रोड ट्रांसपोर्ट, तो रोड ट्रांसपोर्ट में आपका क्या क्या आ जाएगा? आपका बुलक कार्ट भी आ जाएगा, आपका हॉर्स कार्ट भी आ जाएगा, बाइसिकल और बाइसिकल के अलावा मोटरसाइकिल, स्कूटी, और rickshaw, auto rickshaw, van, jeep, car, bus, truck, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। वाटर ट्रांसपोर्ट पे आएंगे, अच्छा रेल ट्रांसपोर्ट पे आएंगे तो आपका ट्रेन है, मेट्रो है, ये रेल में आ जाएगा। वाटर ट्रांसपोर्ट में आपका बोट आ जाएगा, शिप आ जाएगा, स्टीमर आ जाएगा। एयर ट्रांसपोर्ट पर आपका एरोप्लेन आ जाएगा, आपका हेलीकॉप्टर आ जाएगा। अब इसको हम बांट सकते हैं और भी आधार पर। और आधार क्या हो सकता है? जो आधार दूसरा आधार होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you.